Hello everyone, welcome to this channel zoology notes. आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी life cycle of Bombyx mori. Bombyx mori का लाइफ साइकिल, उसका जीवन चक्र। तो सबसे पहले introduction. Silkworm is the larva of silk moth. ये जो silkworm जो होता है वो लार्वा होता है सिल्क मॉथ का। It secretes milk. और ये जो silkworm जो होता है वो सिल्क का सिक्रेट करता है। सिल्क मतलब रेशम का सिक्रेट करता है ये। It belongs to the class Insecta and order Lepidoptera. ये जो silkworm जो है ये क्लास इंसेक्टा में आता है और ऑर्डर इसका लेपिडोप्टेरा होता है। Silkworm are reared to produce silk. Silkworm को पाला इसीलिए जाता है ताकि उससे मतलब रेशम मिल सके, सिल्क मिल सके। The rearing of silkworm is called sericulture. और वो जो silkworm को जो पाला जाता है उसके लिए जो मेथड अपनाए जाते हैं उसको सेरीकल्चर कहा जाता है, या फिर जो सेरी मतलब silkworm को स्पेशली पालते हैं कि उनसे सिल्क मिल सके, तो उस प्रोसेस को सेरीकल्चर कहा जाता है। और आपका जो टॉपिक है लाइफ साइकिल ऑफ बॉम्बे, मतलब लाइफ साइकिल ऑफ bombyx mori, तो ये जो silkworm जो होते हैं इनको दो भाग में बांटा गया है। पहला होता है मलबरी silkworm और दूसरा होता है non mulberry silkworm. Mulberry silkworm वैसे silkworm को कहा जाता है जो कि मलबरी लीव्स को खाते हैं, और मलबरी silkworm में ही bombyx mori ये आता है। और ये जो नॉन मलबरी silkworm जो होते हैं वो मलबरी मतलब जो नॉन मलबरी जो सिल्क होते हैं वो मलबरी लीव्स को नहीं खाते हैं, वो कास्टर लीव्स को खाते हैं, जिस वजह से उसको नॉन मलबरी silkworm में कहा जाता है। और ये जो वीडियो है इसमें आपको मतलब होता है ना, इस टॉपिक में आपको पढ़ना है bombyx mori, मतलब एक तरह से आपको मलबरी silkworm का लाइफ साइकिल पढ़ना है। Life cycle of mulberry silkworm, मतलब मलबरी silkworm जो कि मलबरी लीव्स को खाते हैं, और इसमें आता क्या है बेसिकली, तो bombyx mori आता है। Silkworm is a holometabolous. ये जो silkworm जो होते हैं वो होलोमेटाबोलस होते हैं। होलोमेटाबोलस का मतलब होता है कि उनका बॉडी में जो होता है कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस होता है। कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस का मतलब होता है सबसे पहले तो एग होगा, एग से लार्वा में बदलेगा, लार्वा से प्यूपा में बदलेगा और प्यूपा से एडल्ट में बदलेगा। इट कॉम्प्रोमाइज फोर स्टेजेस. जो bombyx mori जो होता है उसमें फोर स्टेजेस होते हैं। They are egg, larva, pupa and adult. एक एक करके जानते हैं इनकी स्टेजेस के बारे में। तो first egg, the duration of life cycle is approximately 45 days. अगर इनके लाइफ साइकिल पूरा जीवन काल को अगर देखने जाए तो इनका पूरा जीवन काल का ड्यूरेशन जो होता है वो 45 डेज मतलब डेढ़ महीना तक का होता है। The egg is the first stage of the life cycle. इनके जीवन चक्र का पहला चरण जो होता है वो एग होता है। The egg is oval in shape. और इनका अंडा जो होता है वो क्या होता है, ओवल शेप में होता है। The egg has an outer covering called chorion. जो एग जो होता है उसका एक बाहर का लेयर होता है, बाहर से एक मतलब होता है ना घेर घेराव होता है जिसको कोरियन कहा जाता है।
It has an opening at one end, it is called micropyle. बोला जा रहा उनका जो एग जो होता है, मतलब एक के एक एंड में, एक लास्ट तरफ में क्या होता है, एक तरह का एक ओपनिंग होता है जिसको माइक्रोपाइल कहा जाता है। जैसे होता है नॉर्मली हैन का एग में होता है ना, एक साइड एकदम पतला, जैसे अगर आप उसको बॉयल करके, मतलब होता है ना, बॉयल करके अगर देखिएगा तो एक साइड थोड़ा पतला होता है, ठीक है, जिसमें उसी तरह इसमें क्या होगा, एक होता है ना ओपनिंग होता है, एक वन एंड में एक ओपनिंग होता है जिसको माइक्रोपाइल कहा जाता है। The egg is of centrolecithal type. इनका जो एग जो होता है वो सेंट्रोलेसिथल होता है। सेंट्रोलेसिथल का मतलब होता है कि इनके एग के सेंटर में यॉक मौजूद होता है। The egg hatches out into a larva. उसके बाद एग जो है वो हैच करके, टूट करके वो लार्वा बदलता है। उसके बाद है larva. The larval period consist of twenty to twenty four days. Larval जो मतलब लार्वा का जो जीवन काल जो होता है वो बीस से चौबीस दिन का होता है। The larva is black in colour and the body is covered with bristle. इनका जो लार्वा जो होता है वो काले रंग का होता है और बॉडी जो होता है वो घिरा हुआ रहता है ब्रिस्टल से। और यहाँ पे पहले तो पढ़ें कि एक जो होता है, एक का बॉडी किससे कवर होता है, तो कोरियन से होता है। और याद रखिएगा जो लार्वा का बॉडी जो होता है वो कवर होता है ब्रिस्टल से। It undergoes the process of moulting. उसके बाद ये मॉल्टिंग के प्रोसेस की तरफ आगे बढ़ता है। मॉल्टिंग का मतलब होता है एक ऐसा प्रोसेस जिसमें क्या होता है, उनके जो पुराने बॉडी पार्ट्स होते हैं, पुराने जो लेयर्स होते हैं वो लूज होते हैं, हटते हैं। आउटर जो लेयर होते हैं, बाहर के जो लेयर होते हैं वो हटते हैं ताकि उसके जगह पे नए का फॉर्मेशन हो सके, नए लेयर या फिर नए ऑर्गन ये सब का फॉर्मेशन हो सके वहाँ पे। Larval life consist of five larval stage. इनके लार्वल लाइफ जो होता है वो पांच लार्वल स्टेज में पूरा होता है। Moulting result in the production of the fifth instar larva. Moulting जो है वो मॉल्टिंग के वजह से फिफ्थ इंस्टार लार्वा तक का प्रोडक्शन होता है। The larva is phytophagous. जो लार्वा जो होता है वो फाइटोफेगस होता है, मतलब लार्वा जो है वो जो खाते हैं वो प्लांट्स को खाते हैं। फाइटोफेगस का मतलब होता है प्लांट ईटर, जो प्लांट्स को खाते हैं, ठीक है, प्लांट को एज ए फीड वो फीड करते हैं। It is a voracious feeder. ये जो है वोरेसियस फीडर का मतलब ये बहुत ज़्यादा अमाउंट में ये खाना खाते हैं। It feed actively on mulberry leaves. और ये जो खाते हैं ये सक्रिय रूप से ये मलबरी लीव्स को ही खाते हैं। Then the larva passes on to the next stage called pupa. और लार्वा उसके बाद एक नेक्स्ट स्टेज, दूसरे स्टेज में जाते हैं जिसका प्यूपा कहा जाता है। इस फिगर को आपको यहाँ पे ड्रॉ करना है कि सबसे पहले ब्लैक एंट, मतलब जो एग से ब्लैक एंट निकला उससे फर्स्ट इंस्टार, फिर सेकंड इंस्टार लार्वा बना, फिर थर्ड इंस्टार लार्वा बना, फिर फोर्थ इंस्टार लार्वा बना, फिर लास्ट फिफ्थ जिसका बॉडी जो है तीन भाग में डिवाइड होता है, हेड, थोरक्स और एब्डोमेन। आपको फिगर जरूर ड्रॉ करना है।
उसके बाद है pupa. Pupa is covered by a cocoon. Pupa जो होता है वो घिरा हुआ रहता है कुकुन से। The cocoon is made of silk fibre secreted by the fifth instar larva. वो जो कुकुन जो होता है वो बनता है कैसे? तो वो बनता है जो फिफ्थ इंस्टार लार्वा जो होता है उससे सिल्क फाइबर निकलता है, रेशम का फाइबर निकलता है जिससे कुकुन बना हुआ रहता है और कुकुन जो होता है वो प्यूपा को घेर के रखता है। Pupa lives inside the cocoon. और प्यूपा जो है वो रहता कहाँ है? तो कुकुन के अंदर रहता है। Pupa does not move and feed. Pupa जो होता है ना ही वो मूव कर सकता है, ना ही वो एक जगह से दूसरे जगह जा सकता है, ना ही वो खाना खाता है। Adults organ develop during this stage. और इस स्टेज में जो होता है उनके एडल्ट्स ऑर्गन जो होते हैं वो डेवलप होते हैं, मतलब अंदर जो कुकुन के अंदर वो रह रहे हैं प्यूपा वो डेवलप होते हैं, उनमें ऑर्गन डेवलप होते हैं, ठीक है, और वो एडल्ट में मतलब वो बदलते हैं। फिर pupa consist of head, thorax and abdomen. Pupa जो है क्या होता है, फिर प्यूपा का बॉडी कैसा हो जाता है, तो हेड, हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन में वो बदल जाता है। The pupal stage last for about ten to twelve days. ये जो प्यूपल स्टेज जो है वो दस से बारह दिन तक का होता है। The adult emerges from the pupa. उसके बाद प्यूपा से एडल्ट बाहर निकलता है। उसके बाद आपको इस लाइफ साइकिल को आपको ड्रॉ करना है। एग्जाम में आप पॉइंट कम लिखें लेकिन फिगर जरूर ड्रॉ करें। अगर आपको लॉन्ग में पूछे और शॉर्ट में पूछे तो बस शॉर्ट में ये पूछता नहीं है, silkworm पूछेगा तो आपको लॉन्ग में ही पूछेगा। उसके बाद है adults. The adult life last for about three to five days. जो एडल्ट का जो लाइफ जो होता है वो तीन से पाँच दिन तक का ही होता है। The adult do not feed. Adult जो होता है वो भी खाते नहीं हैं। They live for reproduction after copulation they die. ये जो होते हैं एडल्ट्स का काम, मतलब एडल्ट्स बस जिंदा रहते हैं रिप्रोडक्शन के लिए, ताकि उससे एक नए मतलब उसी के तरह का स्पेसिस हो सके, और कॉपुलेशन के बाद जो होता है ये मर जाते हैं। Females are larger than males. इसमें एक चीज़ होता है कि इसमें फीमेल्स जो होती हैं वो मेल्स से बड़ी होती है आकार में। इस फिगर को आप यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं।